Hello everyone, welcome to the new video, so आज की वीडियो में फिर से एक नहीं good news है आप सब लोगों के लिए, so जब से हम से resolve हुआ है और हम से vote of governance आये हैं, तब से काफी ज़्याद अच्छे decision प्रफोर में जा रहे हैं, वो पहले सिर्फ एक साल तक valid था लेकिन आप उस जल्दी ही तीन साल के लिए हमने वाला है, तो news जो हो, almost confirmed news है, तो हुआ ही कि जो MCI का board of governance है, MCI BOG, उसने apply किया था Union Health and Family Welfare Ministry में, Center Government में, to increase the ability of need score, need score के वेलिटी एक साल से बढ़ा कर तीन साल कर दे जाए, तो Union Health and Family Welfare Ministry ने इस चीज़ को approval दे दिया है, तो Center Government ने इस चीज़ को approval दे दिया है, और बहुत जल्द ये official होगा, MCI की website पे भी, लेकिन आपको पता है कि India है, तो अभी भी उन्होंने clear नहीं किया है, कि कैसे क्या होने वाला है, कि जो student इस साल need दे या है, जिसने qualify किया है, और next audit दे के qualify नहीं कर पाता है, तो उसका क्या होगा, इस बारे में मुझे कोई idea नहीं है, काफी सारी चीज़े हैं, जो अभी तक MCI ने, MCI Board of Governance ने clear नहीं किया है, लेकिन good news काफी आरी है, इन्हें students के लिए जो abroad में जाके study करना चाहते हैं, इन्डिया और रशिया के बीच में चलती रहती हैं, विल्ट्री डील्स, इंडिया रशिया के बीच में चलती रहती हैं, अभी recently जो news आये PG, जो valid होने वाली है abroad की इंडिया में, और उसके बाद अभी जो NEET का score की इंक्रीज हो रही हैं, वो काफी helpful होगी students के लिए, क्योंकि last year ये चीज़ clear कर दी गई थी, कि next year से students को NEET clear कर गी abroad में जाना है, one time exemption दी के की बच्चों को लेकिन उसके बाद still इस साल भी काफी बच्चों ने form फिल नहीं किया है, हमने जब इस साल NEET correction, NEET form correction जब उड़े तो काफी students ने हमने reply किया कि भाईया में जो NEET का phone भी फिल नहीं किया है, काफी students ने उस वीडियो भी कमेंट किया इस वीडियो में बताया था है, eligibility criteria for 2019, अगर आपने उस वीडियो को भी नहीं देखा तो you can go and check that out, उसमें अपने डिटेलर बताया कि क्या होने वाला है to the 19th में for students to study previous, लेकिन उसमें अब यह update काइंड ओफ यह कह सकते हो, आपकी MCI ने जो है MCI Board of Governors ने मैं बहुत भूल जाता हूं, MCI Board of Governors, MCI BOG ने जो eligibility है, उसमें major change आएगा कि जो students NEET एक बार दे चुके हैं, जो जैसे office students होते हैं जो एक साल NEET देते हैं उसके बाद उस year में किसी reason की जाएसे अगर abroad में या इंडिया में admission नहीं ले पाते हैं, mainly abroad के हम बात करें तो अगर abroad admission नहीं जा पाते है for students के लिए, और उनको अगर next day जाना है, तो उनको दुबार नहीं जेना पड़ेगा जो last year का score है, उनके basis पर ही अनको admission मिल जाएगा, तो यह काफी helpful है क्योंकि कई बताने चलता कि क्या conditions हो जाएं, और क्या reasons हो जाएं उसी सेम यह में family conditions, इसके लाब और भी काफी सब्सक्राइब करती हैं, कई बार डोकुमेंटेशन प्लम आ जाता है तो लास्ट ये भी होगा था कि हमाना सथ काफी सुडेंट सच में थे, जिनको admission लेना था लेकिन लास्ट मोमेंट पूने कैंसल करना पड़ गया, due to family reasons और कुछ अधर reasons के विजए से, तो उन्होंने इस साथ specially NEET का फॉर्म फिल किया है, to appear in NEET to get eligibility, मतलब eligible हो सके ताव एक रोड में जाने के लिए, लेकिन आव यह जो नया जो इनिशेटिव एमसे बुड़ोगों में से आप कैसे कि जो लिया है, यह काफी helpful students के लिए, स्पेशली वो जो dropper students हैं उनके लिए खास कर, क्योंकि जो fresh student है वो तो first time NEET देता है, लेकिन जो dropper students है उनको बार बार इस चीज को नहीं देना पड़ेगा, और जो students जिनों NEET का फॉर्म इस साल भी नहीं बढ़ाया, so this is a good news for you, अगर आपको admission लेना है अग्रोड में, तो this year you go for it, और अगर आपको admissions के लिए अगर आपको क्यों जनकारी चाहिए, fee structure, admission process कुछ भी, तो you can visit our website www.rushyafills.com और you can contact us, you can DM us on WhatsApp, और you can check out our YouTube channel, हमने उस पर बहुत सारी वीडियो जा लिया है, क्योंकि काफी बच्चे हैं जो जिनको proper information नहीं मिलती हैं, तो आप हमारे चैनल पर उस वीडियो को देख सकते हैं, उस वीडियो को लाइक कीजाए अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, और आपने फिर्टी साथ शेर कीजिए, क्योंकि काफी बच्चे हैं जो जिनको proper information नहीं मिलती हैं, और गल्थ उनिवस्टी चूज कर लेते हैं, फिर गल्थ इंविशन ले लेते हैं, कि इवर क्या होता है, आपको बोलते हैं कि आपको इस इनिवस्ट में लेके जाएंगे, कि जो बच्चों को जो information मिले हो genuine हो और बच्चे किसी गरत एजेंट के पास ना जाएं, और वो अच्छे से अपनी उनिवस्टी चूज करके, कि मिनिमम कोस्ट लाइक मिनिममम फीस दे कन टेक अद्मिशन इन अब्रोड में ले इन रश्या और इसके अलाव कावी सब्सक्राइब करने चाहते हैं स्टूड़न्स को क्योंकि हम खुद जब तीन सर बड़े रश्या आयते तो हमारे कंसर्टेंस ने हमें ग्रों इंफ्रम इसके अलावा फिर हमने जैसे उनिवस्टी चेंज गिया है और काफी सुडेंस को इस बारे में फिक वेरी जाए कि हमने उनिवस्टी क्यों चेंज किया है तो उसके बाद इन डिटेल्स में वीडियो बनने वाले हैं आप को पता है आपको प्रेशन बटन जहां भी है आप उसको प्रेशकर बीडियो अपको रिटेशन ऑर मिल जाएगा तो आप सबसे रिक्वेस्टे की इन वीडियो्स को जितनाजा शेर अगान विडियो को शेर की जिए और इन हम्हें जोने फ्रेंट वगारग जो process and everything about MBS abroad so that's it for this video guys subscribe and press the like button. I hope this video will be useful for you see you guys next time झाल झाल